जो हम उस ताइम में थे, जो हम प्रेयांक करके साथ में रहते, तो हमारे को भी उल्टा सिदा बोलते हैं लोग, वो मोबेल में छोड़ रहे हैं, ये पूरा फेक केस के पिच्छे लगके, बीजेपी के लोगों के साथ विवार करके, यहां पर चलने वाला दरनी, ये इसको सच्चा ही रना, उसमें सच्चा ही रना, सच्चा ही रहे तो उसके साथ में लोग आते हैं, हमारे गुलबर में रहने वाले कोली समाज के रोक, बहुत विचार करके, सोंच के, ये लोगों को सपोर्ट नहीं किया, तो इनका गुश जल रहे हैं. आज के दिन जो गुलबर में प्रशेस चल रहे हैं, वहां पर दरना बैटे हुए लोग, जो कलगूरती ग्राम के उस गाउं के एक देवानन्द बोलके, दो जहर फीके, डेथ हो गया, उसके लिए कुछ लोग समयन्वाय समीती बोलकर, यहां पर गुलबरगा में, वह मरेकने के बाद, दो तीर मैने के बाद, यहां पर दरना चालू किये, कुछ लोगोंने, जो जहर पी आता, उस दिन हमारे संगटने के, हम लोग गेते, हमारे पूरा पोलिस में रिकार देखे तो, जो गाओं में एक लड़की, दूसरे लड़के के साथ बाग गई, वो लड़की बाग गई ना, उसको यह जो देवानन्द है, यही सपोर्ट किया, और इसका कॉल रिकार्ड निकाले तो, 43 बार उसके साथ बात किया इनने, लोश्ट काल किसका है, पोलिस चक करे रहे, इसका ही है, इसको बुलाए, टेशन फोन करके, इसको एनकोरी करे, शर्फ एक गंटा, देवानन्द और उसका पिताजी गए, एक गंटा में एनकोरी करे, वो कहा है, कहा हां रते, हमारे को मेसेज जो के लिए, बाद में आके, उ समीति तरफ से 3 लाग रुपी दिये हुँ, दवाकान खच्चा बोलके, दवाकान का बिल बरने का यह नहीं था, हम लोगों दिये के बेन होस्पटिल में, उसके बाद जो हमारे समाज के, कोली समाज के, डीएसपी के बसुराज, और कोली समाज के सरकल, हमारे कमान बनी, उन अपना कुछ टेंशन भी आके, जहर पिया हमारा कुछ गलती नहीं बोले के बाद, हम लोग चुप बैटे, यह होने के बाद, उस टाइम में यह जो अब दरणा बैटे, यह भी बंदा उदर आया नहीं, जहर पिया तो उदर एक बंदा पता नहीं था, लेकिन बाद में जो प्रियांक खरगे साथ के उपर इल्जाम लगा रहे, गड़ी-गड़ी उनके नाम से गाली दे रहे, एक लबज में बात कर रहे, जो हम उस्टाइ में थे, जो हम प्रियांक खरगे साथ के साथ में रहे तो हमारे को भी उल्टा सिदा बोलते लोग, वो मोबल में छोड रहे यह पूरा फेक केस के पिच्छे लगके बीजेपी के लोगों के साथ विवार करके यहाँ पर चलने वाला दरनी यह बिल्कुल लाइन सापी है इंसाप नहीं है इसलिए हम आज बोलना चाटे कोई दरना करने वाले उसको सत्ता ही रना उसमें सच्चा ही रना सच्चा ही रहे तो उसके साथ में लोग आते हैं अमारे गुलबर में रहने वाले कोई समाज के रोग बहुत विचार करके सोच के यह लोगों को सपर्ट नहीं किया तो इनका गुशा रहे है यह लोग हर लोगों को इल्जाम लगा रहे है यह बिलकुल गलत है यह बीजेपी का तरफ से होना बुल के कर रहे है आज सरकार ने CID में दिया केस इसमें CID तनिका करते है उसका रिपोर्ट देते है वो खुला सा होता लेकिन यह लोग बिना कॉंग्रेस पार्टी जो प्रियांका खर्येसाब का इल्जाम लगाने के वाज़े होराट कर रहे है जो आत्मत्या किया उसका परिहार देने के लिए उसको एक इंसाब देने के लिए यह रोग नहीं है खाली दूसरे के उपर आरॉप करने के लिए बीजेपी लोगों के साथ व्यवार करके होराट चल रहे हैं बोलके हम आपको बोलते हैं